हेलो गाइस, स्वागत है एक और marketanalysis के वीडियो में। जानेंगे Nifty, Sensex and bank Nifty. कल sensex का एक्सपायरी है और जैसा मैंने कल बोला था मार्केट बेरिश है और परसों भी बोला था मार्केट बेरिश है, कुछ भी पॉजिटिव नंबर नहीं है। और आज तो और नेगेटिव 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 है। सात हज़ार सात सौ करोड़ की सेलिंग हुई है एफ I S की तरफ से। उनको अपने कंट्री में भरोसा नहीं है और वो पैसा निकालते जा रहे हैं, निकालते जा रहे हैं और मार्केट गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है। तो एफ I S मालिक हैं, F I S smart money है, मैं इन्हीं को ट्रैक करता हूं और लाइव मार्केट में जब भी वॉल्यूम आता है यही लोग जनरेट करते हैं और ये लोग धीरे धीरे बेचते हैं। अगर एक साथ बेच देंगे तो मार्केट टैंक हो जाएगा दस परसेंट, तो धीरे धीरे करके ये लोग बेचते हैं, राइट। तो ये आपके सामने एफ I S का नंबर है सात हज़ार सात सौ करोड़, बिल्कुल भी पॉजिटिव नहीं है। ऑप्शन डेटा देखेंगे तो ये आपका Nifty put call ratio zero point seven five के भी नीचे है। ये आपका bank nifty का डेटा, ये भी कुछ बुलिश नहीं है। और sensex का एक्सपायरी है, वो भी कुछ बुलिशनेस नहीं है। अगर आप चार्ट देखेंगे तो कुछ ज़्यादा ही सेलिंग आ गई है। यहाँ पे अगर आप देखें तो मार्केट अब ओवरसोल्ड हो चुका है। अगर मैं एक आरएसआई इंडिकेटर होता है, अब देखिए ध्यान सुनिए मेरी बात, ओवरसोल्ड है इसका मतलब ये नहीं कि रिवर्सल आएगा और आप हम एग्रेसिवली सी बाई करेंगे। एक पुल बैक आएगा, मतलब जैसे डाउ जोन्स अभी नेगेटिव में है, देखिए यहाँ पे एक जैसे ये पुल बैक आएगा, राइट। जब यहाँ पे आरएसआई लो था तो मे बी एक पुल बैक आए। पुल बैक ज्यादा पॉजिटिव नहीं होता है, वो बस एक प्रॉफिट बुकिंग है और मार्केट वापस नीचे ही गिरना चाहिए, इसी को पुल बैक बोलते हैं। और ये आना मस्ट है ताकि शॉर्ट्स कंटिन्यू रह सकें। दो सौ के नीचे मार्केट है जो हमारा ईएमए है, तो बिल्कुल कुछ भी यहाँ पे अगर bank nifty देखेंगे तो उसका भी आरएसआई बहुत नीचे है। आरएसआई नीचे मतलब ये है कि यहाँ से रिवर्सल नहीं होगा, बस एक पुल बैक होगा और बाजार वापस नीचे गिरेगा, यही इसका मतलब होता है। इसको लोग बहुत ही गलत इंटरप्रेट करते हैं। मेरे को तो आरएसआई देखने की जरूरत नहीं है, मैं बस इंडिकेटर दिखा रहा हूं सिर्फ आपको दिखाने के लिए जो नए लोग हैं। मुझे इंडिकेटर देखने की जरूरत नहीं, मुझे बस दिख रहा है कि मार्केट कुछ ज्यादा ही ओवरसोल्ड है, एक पुल बैक आना चाहिए ताकि बाजार वापस कुछ इस तरह से हो और वापस ऐसे नीचे गिरे। अब जो ये पुल बैक होगा, मैं इसमें एग्रेसिवली सी बाई नहीं करूंगा या फिर बाई ही नहीं करूंगा, मैं सिर्फ सेल ऑन राइज के व्यू के साथ ही जाऊंगा। तो ये जो एक पुल बैक आएगा, अगर आया तो, तो मैं इसमें एग्रेसिवली सी बाई नहीं करूंगा, मैं एग्रेसिवली शॉर्ट नहीं करूंगा पुट ऑप्शन को, क्योंकि बेसिकली हम ट्रेंड के अगेंस्ट जाएंगे, जो डेली ट्रेंड है उसके हम अगेंस्ट जाएंगे। तो मैं भी अगर आप कुछ डेटा दिखे तो मैं भी आप हल्के क्वांटिटी में सी बाई करेंगे, क्योंकि आपकी मर्जी, हम तो बस आपको डेटा दिखा रहे हैं कि डेटा बच्चा कुछ खास है नहीं, बाकी आपका, आप मालिक हैं, आपका पैसा है, मुझे तो कुछ खास डेटा नहीं दिख रहा है कि मैं झोली भर के यहाँ पे सी में जाऊं, राइट। तो मार्केट सेल ऑन राइज है, रेजिस्टेंस आपके सामने है, मुझे तो फिफ्टी मिनट्स का चार्ट भी दिखाने की जरूरत नहीं है।
रेजिस्टेंस आपके सामने ऊपर रेजिस्टेंस ही रेजिस्टेंस है, नीचे सपोर्ट ही सपोर्ट है। मे बी कल मार्केट साइडवेज हो, राइट, एक रुके मार्केट और फिर गिरे। तो आएंगे फिफ्टीन मिनट्स के चार्ट पे, तो आपको यहाँ पे ऊपर सिर्फ रेजिस्टेंस ही रेजिस्टेंस दिख रहा है। आ, मेरे को सी बिल्कुल नहीं दिख रहा है, मुझे बस सी सेल करना का सेल करने का दिख रहा है। तो फ्रेश SELLING कब आएगी? मे बी जब मार्केट रुकेगा और ये लो ब्रेक होगा तो फ्रेश SELLING आएगी। ये आपका पहला व्यू है। निफ्टी में भी सेम होगा कि अगर मार्केट रुके और फिर लो को ब्रेक करे वापस आपको SELLING दिखते हुए दिखेगा। मैं नहीं चाहता हूँ कि ये रुके टूटे, राइट, कुछ ज़्यादा ही फ्लो हो जाएगा। तो मे बी मार्केट एक पुल बैक दे और वापस तोड़े तो अच्छी SELLING कंटिन्यू रहेगी। मैंने तीन दिन पहले बोला है कि स्विंग trading के एसएल हिट हुए होंगे, आपको उसको एग्जिट करना चाहिए। आपने अगर स्विंग trading के लिया है तो स्विंग trading ही है। आप लोग स्विंग trading और इन्वेस्टमेंट को मिला देते हैं और फिर रोते हैं कि हमारा शेयर बढ़ नहीं रहा है, हम फंस चुके हैं। फंसना क्या होता है? अगर एसएल हिट हुआ है तो एसएल हिट हुआ है, आप उसको एग्जिट कीजिए, राइट। वो कंटिन्यू, जैसे अदानी गैस है वो 86% डाउन है अपने टॉप से, क्या आप यकीन करेंगे? तो अदानी गैस यहाँ पे देखिए बहुत ही ज़्यादा डाउन है, मतलब कुछ ज़्यादा ही डाउन है, राइट। ये 86%, अब तो 87% हो चुका होगा अपने टॉप से। और आपका एसएल हिट हुआ तो आपको लेना चाहिए अगर आपने स्विंग trading लिए लिया था तो। तो मेरा व्यू क्या है? मेरा व्यू है निफ्टी में उन्नीस हज़ार रेजिस्टेंस है और इसमें भी SELLING ही करनी चाहिए। जब तक ये उन्नीस हज़ार के नीचे है तब तक इसमें साइडवेज या तो SELLING कंटिन्यू, राइट। ये आपका रेजिस्टेंस लेवल है। इसके ऊपर जाएगा तो फिर ही कुछ सोचेंगे, अदरवाइज बाजार बेरिश टू साइडवेज दिख रहा है कल के लिए, बेरिश टू साइडवेज। अगर रिवर्सल होता है, रिवर्सल तो होगा नहीं, इतना रिवर्सल होगा नहीं, फिर भी मैं आपको टेलीग्राम पे सजेस्ट करूंगा कि डेटा थोड़ा सा स्ट्रांग हो रहा है, राइट। तो ये आपके लेवल्स हैं निफ्टी के, और bank nifty के ऊपर की तरफ पाँच सौ, राइट, पाँच सौ के ऊपर कुछ देखते हैं, अगर पाँच सौ टूटता है तो कुछ मे भी एक पुल बैक आए जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ हल्का सा, जिसमें मैं एग्रेसिवली सी बाई नहीं करूंगा या फिर मैं अवॉइड करूंगा। sensex को भी देख लेते हैं, राइट। दोस्तों sensex बिल्कुल निफ्टी की तरह है, इसमें भी आपको रुकना है थोड़ा देर अगर आप फ्रेश SELLING करने से पहले, और इसे भी मैं एक पुल बैक एक्सपेक्ट कर रहा हूं जिसमें मैं सी बाई एग्रेसिवली नहीं करूंगा। मेरा व्यू अभी भी बेरिश है, बस मैं जो आरएसआई नीचे है उसका इफेक्ट दिखेगा कि आपको मार्केट में भी एक पुल बैक दिखा है जिसमें मैं सी बाई नहीं करना पसंद करूंगा एग्रेसिवली। देखते हैं, मैं भी अगर आप दस लॉट करते हैं तो पांच लॉट राइट पोजीशन आप हल्का कर सकते हैं सी में, और पी में आप जो अगर लो ब्रेक होता है तो कंटिन्यू SELLING रहेगी। आरएसआई लो मतलब थर्टी के नीचे, इसका मतलब ये नहीं कि कुछ भी रॉकेट मूव आएगा ऊपर की तरफ, राइट। तो दोस्तों ये मेरा मार्केट व्यू, आप डेटा रीडिंग सीख सकते हैं, आपको कमाल का कॉन्फिडेंस आएगा। और आ, मैं इसी को यूज़ करता हूँ लाइव स्ट्रीम में, आप देखते ही हैं, आपको एक अच्छा सा कॉन्फिडेंस मिलेगा अपने ट्रेंड में, कहाँ पे एसएल रखना चाहिए, कहाँ पे टारगेट रखना चाहिए, कैसे ट्रेंड आइडेंटिफाई करते हैं, कैसे साइडवेज मार्केट आइडेंटिफाई करते हैं, ये सब आपको सीखने को मिलेगा। कूपन कोड लगाइएगा वन FESTIVAL, राइट, तो आपको वन थाउजेंड ऑफ मिल जाएगा, राइट। सो ये था दोस्तों वीडियो, मैं एक sideways to bearish view expect कर रहा हूँ कल के लिए। And thank you for watching and see you in the next video.